लगता है जरूर तुमारे बापने महज़े होंगे अगर मुझे देख लिए तुमेरे टुकड़े घर देंगे अब मैं क्या करूं हमें अपने घर की लड़की चाहिए बास तुम यहां पर आया हो तुम में बता लिये इस घर में यहां पर भेजा है लड़की इसी घर में बॉटल मनी ने आपने यहीं बताया यह क्या कर दिया अ अदुद दी यह जडिया और यह यह नहीं है चलो यास चल जाओ उदर देगो उस तरह होगी कौन है तो चुपचा बता कि लड़की कहां पर है क्यों किसी का प्यार के बदले वफा नहीं यह तो पागार है चलो यहां से इस टैंक के अंदर से आवास आ रही है यह बता कि यहां पर चुप रही तो में कूद के मर जा चलो दर्वास को तू अरे तो तोड़ नहीं सदा सुहागन रहों दूधो नहाओ पूतो फलों कल रात ही मैंने इनको ऐसा अशिर्वात लिया था मगर लबी उरका अशिर्वात नहीं दिया था मैंने इस लिए यह सब अरे पापी अब कलेजे में ठंटक बढ़ गई कितनी बार का उसकी शाली करवा दो पर तुमने मेरी एक नहीं सुनी अब देखो यह क्या हो गया तू भाई है या कसाई है अपनी बहन की ही जान ले ली वो हमेशा कहती थी चीएगी तो उसी के साथ चीएगी अब देख कैसे खुशी खुशी चली गई है वो अब कुश है ना तू मेरी बेटी को पार डाला तुने अब तो पुराने जबारी का लोग है फिर भी इस रिष्टे के लिए तयार हो गयते और तुम आज के जबारे के होकर भी इन्हें ऐसे लटकने के लिए मजबूर कर दिया बैसाब मेर दुमाद को दोनों को एक साथ बीजे उतारिये उतारिया इन्हें उतारिये अंश्च में लाश की तरव भारी हुआ मैंने कहा था ना बोटर लोनी बहुत दिमाग वाला है मुझे माफ कर दीजे भाया अब तो ऐसे क्या घड़ा है इसके माबाप ने तुछे दामात तो मान लिया है ना जा जा कि आशिरवाद ले ले उनके खुश रहे और कुछ भी नचाहे नारायन नारायन थीयोरी हो गया अब अगला टेस्ट चुड़ू करते है चलाओ घर पसंद आया है अभी तक आपने अब बहुत हो गया आप लोगों को घर नहीं दूगा आप लोग यहां से निकलिए क्या सर आपके सारी कंडिशन्स को हमने ओकी किया है यह प्रैक्टिकल टेस्ट में आप लोग निकलो यहां से अरे वह बच्चा पिशाब कर रहा है आपर पर पर चिलाओ मात रुको अरे पापा सीने में दर्ध हो रहा है क्या आप वह क्या-क्या सोच लेते हैं आजकर आपके की मेरा अर्द हीजिनेशन के हिसाब से यह अरतीस्वा बॉइफिरंता है ना इमेजिनेशन में डांस में रोक लिया वो तुम्हें किस नदरों से देख रहा था पता है बेटरूम तक थौट चला गया था क्या सॉरी बेटी और चाहिए बस हो गया आपकी ऐसी हां घर मैंने तुम सबको दिखा दिया पसंद आया हम लोगों को बहुत पसंद आया से बेरे कुछा आप मेरी कंडीशन सर हमारी कंडीशन क्या वह आपको बता दिते हैं अगर ठीक लगे तो किसे दो क्या सब अपनी कंडीशन in प्रवेरी बेरी ग६श्क रीज़ ओ बोलो हम लोगों को सिगरेट पिना बिल्कुल पसंद नहीं है हमारे होड देखकर आपको पता चल गया होगा शराब की बद्बू से भी हमको एलर्जी है इस एरिये में कोई वाइन शाप नहीं इसलिए हम यहां पर आए हैं अगर यहां कोई शराब पीता है तो हमको बता करते हैं सर उसी तोर हम लोग 12 बज़े राट तक पढ़ाई करते हैं बिजली बिल्ल हम लोग डबल दे देंगे किका क्योंकि हमारे लिए पढ़ाई ज़रूरी है इसलिए हम लोग ठोड़के अलग घर ढूंटा है ऑसब हम लोग कुछ छुपाते नहीं है खुले विचार धारते हैं आपके खर में कोई जवान लड़की भी है क्या है क्यों अकर उसने कही हम लोगों को पसंद कर लिया तो पसंद कर लिया तो शादी करने के जबरदस्ति मत कीजेगा बहुत दोपे नहीं हो तुम लोग तो दिल में कुछ और कुछ और जबान पर कुछ और ऐसा नहीं है सिद्धान थे न्याय धर्म मान मर्यादा बिन बता सुष्टाचार इतना है ना यहां कुछ और भी है बता दो सब कुछ खतम हो गया सर आप अपने कंडिशन बताईए मेरे सिर्फ एक ही कंडिशन है प्रैक्टिकल टेस अरे रे वापसी ने में दर्दु रहा है गया नहीं बेटी इन लोगों ने मेरे दिल को छुलिया है नहीं आ रहा है इतने अच्छे लोग है यह सब कभी राम बनके कभी शाम बनके चले आना प्रभू जी चले आना अब हस क्यों रहें पाप एक लड़के ने कहा था मुझे सिगरेट का धुआ बिल्कुल में पसंद नहीं आता है वो होटो पे सिगरेट रखकर दुग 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 धुआ उड़ा र मैंने कई बार समझाए उसको सिगरेट मत भी सिगरेट स्वास्त के लिए हनिका रखोता है अरे यह क्या है बेटा पूरी दुनिया के यूथ इसे पीते हैं मेरी बेटी को तू क्यो ढूड रहा है वो क्या है कि आज वो नहाने नहीं आई बातरूम उसका कुई कपड़ा दिर धमाल होगा सर रातल होना तो कौन है निया लगरा है आपने और लड़का चोटी लगा कर जोाया था हाँ लेकिन वो किधर गया चोटी यहांपर है जब जरूरत होगे तो सरपे लघा लूँगा यह सारे निकम्मे नलायक यहीं पर आ गये हैं तु यहां बैठकर क्या कर रहा है उस चट पर लड़की ना उसे सेटिंग कर रहा हूं दो दिन के बास फिल्म दिखाने ले जाओंगा अब यह घर खाली करना होगा तुमने कहा था ना आज बोलूंगा तो कल खाली कर बला रहा है मुझे और बॉलाने के लिए नहीं रखा है नतराजन क्यों घीच रहा है क्या लंबा घीच रहा है सुनरे ना मेरे नाम को नटबोल रहा है फिर कैसे बुलाओ तुझे अपनी बेटी के पीचे क्या छुप रहा है हमको होस्टल से भगा दिया इसलिए यहां देंगे यह उस्तल है क्या इसको तुम लोग भाड़े पर दोगे एक आत्री यह सब तुम्हें ठीक लगता है क्या ऐसे ड्रेस पेंद कर जाती हो किसी ने चेर दिया तो हमें जगरना पड़ेगा ना तुम मेरी बिटी के शुय है तुम को कैसे बगा आ ये मुझे हचर से पता है हुआ है किया गरात व्यकल मैं धीरा चलाा या क्या बचा आज तो है एड्या गोश्माट आ हाट तु है क्या यह ऊटरु को और तूफान है जो सब को उड़ा देता है वैसे तो शान्त हूँ प्रॉब्लम आने पर तूफान हूँ मैं लेकिन तूफान क्यों चला रहा है तो नहीं तो कहाता है कि लड़कों से घर खाली करवाना है उसके लिए वकिल परमानन के घर जल्दी पहुचना है इसलिए तो उड़ उसके लिए सिर्फ ही रास्ता है क्या इसा रास्ता गुंडा गिरी दरने की जरूरत नहीं है मिस्टर अइयर मेरी नजर में एक गुंडा है वो यहां आकर सिर्फ चिल्दा दे तो सारे लड़के चुप-चुप दुम दबा कर भाग जाएंगे लेकिन उसके लिए थोड़ा वन टाइम खर्चा रास्ता तुम चुल लो ठीक है लेफ्ट में चलते सब राइट होना चाहिए लेकिन एक बात है रोड़ पर चलोगे हवा में उड़ोगे नहीं कोशिश करूँगा पैसे ठीक है देता हूं पूरी थेली हाथ में दे दो बहुत शुब होगा यही है वो गुंडा जिसे मैंने बताया था इंटरनेशनल भाई तुम बहुत लखी हो कि उसे जेल से बाहर आते अपनी आखों से देख रहे हो अब तु 36 का हो गया है अज क्यों रहा है तु जेल को क्या तुने अपने घर समझ रखा है आइसे ही आइसे ही देख अभी तेरी घूमने फिरने क्यों रहे है यहां क्यों टाइम बर बाद कर रहा है अच्छा यह बताओ कि यह जील के अंदर क्यों गया ऐसा कुछ नहीं है इतना जटका क्यों खा रहा है है देखा आयार माचिस की कांडी के आवाज से ब्रा उड़ने लगी ब्राउन कबूत यह क्या है माला तेरे लिए नहीं उसके लिए स्वागत नहीं करेगा उसका देख मुझे डर लग रहा है मैं यह रहता हूं तुम जाओ एक में डुक सेफ़न को डराना है यह पहले बता देना उसको बात करके देखता हूं पैसे सेफ जगह रख लिया है ना बिलकुल सेफ जगह है मनी की जैल रोज तो मैं जैल में अपनी जीजा जी को खाना देने आता ही हूं ना तो आज क्या स्पेशल है जो तु मुझे माला पहना रहा है एक नया मेगा सिर्यल स्टार्ट हो रहा है यह सब कुछ आक्टिंग है मेरी तारीफ कर रहा है तुझे ओके है क्या है और बापरे वो लोग क्या बात करें मेरी समझ में कुछ भी नहीं है कुछ भी हो मेरा घर खाली हो जए बार समझा चुका हूं समझ में नहीं आता जुटों के एक्टिंग नहीं कर सकता क्योंकि मुझे गुंडों से डर लगता है यार मुझे डर नहीं लगता क्या सब कुछ तेरे लिए तो बोल रहा हूं तू नहीं कहा था ना ब्यास पे 25,000 रोपे चाहिए तुझे इसमें ना ब्यास देना है और ना किसी से उधार लेना है बलकि तू जो काम करेगा उसका यह इनाम है और तू बना कर रहा है देख तू मेरा पेमेंट एक साथ आयर साहा देदो क्या देदो यह ले पैसे मैंने दिये हैं उसने दिया इसा मत सोचना बस याद रखना प्लीज है तू इस तरह से जुकर के बात क्यों कर रहा है तू कौन है पता है अब मैं तो सुब्रमनी हूं सुब्रमनी यह कौन सा ना मेरे एक दम बॉटल मनी नाम का अल्रडी एक औरिजिनल गुंडा है उसके बार में बहुत को सुना है देखा तो नहीं है ना मैंने भी नहीं देखा है और वह गुंडा साउथ में है और तू नौर्ट में धमाल मचाने वाला है सिब दो दिन की बात है बोटल मनी तेरा पहला काम उनसे दोबारा अपनी शकल मुझे मत दिखाना जेल जाना मेरे लिए कोई नई बात नहीं है तुझे मार क्यों वहीं जाके रहलूंगा आप इस अचानक इस घर से निकाल देंगे तो यह बेचारा कहा जाएगा तेरा भाई भी तो अचानक इसी दूसरे लड़के से मेरी बेटी की करवाना चाहता है यह खुद ही निकम्मा है इसका हमारा अलावा और ही कौन इसी लिए तरस खाके सांड जैसे तेरे भाई को अभी तक पाल रहा था लेकिन यह तो आस्तिन का साब निकला इसकी इतनी हिम्मत कि अपने लफंगे दोस्त से मेरी बेटी की शादी करवाएगा अपनी यह सिर्फ मेरी बेटी नहीं तेरे भेंटी भी बेटी है मैंने माना कर दिया मतलब यह शादी नहीं होगी चलो यहां से इसने जो भी किया इसे माफ कर दीजिए हम इसके लिए दूसरा लड़का देख लेंगे ना इसने मेरी जो बेज़देती की वो का में जा चलो लखैरा कहीं का क्या देखिरो तुम लग चलो जाओ अपना काम करो आगए तमाशा देखने इनके घर में कभी ऐसा होता ही नहीं है जाओ अपने पती को खाना बनागर खिलाओ मामा मेरी वज़े से आपकी यहाल अरे यह तो चलेगा लेकिन अभी मैं क्या करूंगा कहा नाओंगा कहा दो गजी अरे मेरी माँ तुझा और कूई काम नहीं यह क्या हर वक्त रोति ही दिती ती आचा चल यहले रख ले रख ले कह रहाऊ ना अचा सुन इस में पूरे 25,000 यह deposit के पैसे अपने प्रेमी को जाके दे दे और उसको पहले अच्छे काम पे लगने के लिए बोल दे अगर उसे कोई अच्छी नौकरी मिल गई तो तुम्हारे पिता जी के सामने मुझ खुल सकेगा अरे मेरी मा मैं ऐसा रिष्टा लाया इस गुस्से में तेरा बाथ तेरे पसंद के लड़के से तेरी शादी करा देगा अब दो खुश है ना तुझे पता नहीं है लेकिन मैं उन्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ वह बहुत यह अच्छी इंसान है तो अब मैं चलू वकील नहीं चाहिए था इसलिए नोले के पास अब गुंडे को समघबने के लिए तुम पुलिस के पास जा रहा है हो मैं रस्ते के कि नाटक मत का चुप चप बता क्या बोल रहा है तू मुझे नहीं बता हूं तुम्हारे घर पर कोई नहीं मामी आई है तूम्हारा उनसे क्या रिष्टा हमको सब पता है वैसे दिखने में तो बहुत खुबसूरत है बिल्कुल हरी-भरी मुझे इन सब लफड़ों में नहीं पढ़ना है तुम लोगों को यहां से भगाने के लिए इनों ने बॉटल मनी को पुलाया है तो क्या हम डर जाएंगे ऐसे बॉटल मनी बुलेट मनी जैसे भाई लोग बहुत देखें हमने आने दे उसको उसके साथ साथ तेरी भी वाट ल मामी कौन है रहे बता तु चूप नहीं रहा सकता फोन आया था कि मेरी मौसी की तवियत खराब है मुझे जाना होगा यार ए तूने कहा था कि तू गाउं नहीं जाए गाब उल्टा बोल रहा है तू ऐसा कुछ नहीं है तूम लोग क्यूं डर रहे हो तुम तक पहुंचने से पहले वो मुझे मिलेगा इमत मत आ रहो चलो यह क्या है विस्की कोल्रिंग में मिला कर पीने के लिए क्या कह रही है तू अरे हम शादी से पहले यह सब करेंगे तभी तो होने वाला पती अगर शराबी हुआ तो हम आसानी से उसे हैंडल कर पाएंगे अपने पती की बात क्यों करती है पता है इसके घर में सभी लोग हर वक्त नश्य में रहते हैं इसलिए किसी को भी शड़ाब की बूफ पता ही नहीं जलती है तुम लोगों के साथ यहां बैठी हूं क्या किस्मत है मेरी फोन बज़ रहा है तेरा पहले वो उठा हलो अहां पापा एई पापा ही मुझे देखने आ रहा है और वो इस वक्त यहीं पर है तो अभी से क्यों खड़ी है पूरी जिंदेगी खड़े ही रहना चला बैठ जा चुप रहो तुम लोग मुझे डर लग रहा है मैंने आज तक उसे देखा भी नहीं है तो फिर पैचाने की उसने ब्लू और ब्लैक प हाँ तेरी पापा ने बहुत हैंसम लिड़का चुना है क्यूट लग रहा है मैं जाकर कह देती हूं मैं इस तू क्या उसके पीछे पड़ी है शादी के बाद तो हम उसे पटालेंगे तेरी शादी के बाद ना हम बार बार तेरे घर पर आएंगे तुछ से मैंने नहीं तेर पीता है गया जड़ा एक मिनिट सर ये गिफ्ट को कीचन लग गया है मैं इसे वाश करके आता हूं इसे लेकर भाग मत जाना सर विश्वासी सब कुछ होता है चाहो तो आप ये रख लो ठीक है मैं साफ करके लाता हूं हाई हाई प्रिया अरे ऐसा क्यों देख रही हो मैं तुम्हारा मंगेतर हूं वाई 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 अरे रे क्यों कर रहे हो कुछ नहीं जो सोजा था उसे उल्टा निकला वाट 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 उल्टा हाँ आपका ड्रेस ड्रेस को क्या हो गया है आपके पापा ने फ यह सब तुम्हारे फ्रेंड्स हैं क्या यू नो ट्राइग टू कन्फ्यूज मी बट मैं कन्फ्यूज नहीं होने वाला मुझे तुम्हारे बारे में सब पता है और तुम्हें भी मेरे बारे में जाना होगा ना इसलिए तो यह मीटिंग है टेल मी हाओ आएम उसने आपका शर्ट पकड़ा तो उसे आप जवाब नहीं दे सकते थे माफ करने से बड़ा इंसान वो होता है जो माफी मांगता है ऐसा कमाल असन सर ने का आए है ओ सो क्यूट यार अगर मैं आप से आई लोगी को हूँ तो आप क्या जवाब देंगे बताईए ना प्लीज जब मुशे पसंद आओगी तो मैं आई लोगी बताईए क्या मैं पसंद हूँ इसी वज़े से आज कल देश में रेप केस बढ़ रहे हैं आप लोग इस तरह बरताब करोगी और द अब करेंगे अपके अंगुटी को कुछ नहीं हुआ है अच्छे से मैं क्लीन करके लाया हूँ लेकिन अंदर का जो हीरा ना वो डूब्लिकेत जैसे लग रहे है जोक था सर दिस इस मैं फर्स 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 गिफ फोर यू वेलकम अगर तुझे भी उपर जाना है तो जाकर इन से आशिरुवाद लेना होगा तुझे बाइक से जाना होगा अब तुझे बाइक का मिलेगी बाड़े पिलेंगे तो किसी को जानता है किसको पता है जाकर ढूणेंगे मुस्कृराता हुआ कोई बेवकूफ मिली जाएगा अगर उसने वहर अपने देश वापस नहीं लोट पाएगा तुझे अलग से बोलना पड़ेगा क्या चल जा गाड़ी यहां किराय पर ही मिलती यहां से तीसरी दुगान पर जाव वहां सागी किराय भी मिलेगी उससे ले ले पर शोटे से बच्चे को समझ में आया आप इतने बड़े हैं समझ में नहीं आ रहा है क्या सर आपकी रेंज क्या है और आप इस दुकान पे आये वह किराई पर एक बाइक लेने आया था अरे सर यह गाड़ी आपके लिए यह लिए यह देके बहुत बढ़ी यह गाड़ी है और वह सिविल ड्रेस में इवन पुलिस टेशन का नया इंस्पेक्टर है समझे क्या इन नमस्ते नमस्ते उन्हें अपने पोस्ट का घलत इस्तिमाल करना पसंद नहीं है लायोके बहुत स्ट्रिक्ट ऑफिसर है अभी गुंडे तावबनी को इंकाउंटर में किसने ठोका पता है क्या नहीं सर यह लो चावी भाड़ा कैसा है डेली यह यह वह सब दूसरों के लिए आप तिन दिन में दो के तो भी चलेगा ठीक है मेरा एड्रेस पता है इंस्पेक्टर एवन पुलिस स्टेशन अचर रोड मैलापूर चन्नाई पोर्ड मैने का था ना सर बहुत स्ट्रिक्ट ऑफिस सर प्लीज सर वो तेरा साला नहीं था भाई था अरे आपका दिमाग तो बहुत तेज है लेकिन फिर भी आप बेवकूफ बनी गए पोर्टल मनी यहां के लिए निकल चुके हैं आईये वेल्कम टू ट्रिप्लिकेन बॉटल मनी नाम है इसलिए चेन में बॉटल लटकाया हुआ है आईये क्या कर रहा है अरे शू नहीं कल रहा हूँ पैंट भी उतार दे तू यहां पर गुंडा है यह सब नहीं करना चाहिए अंदर चला है यह यह क्या शू है हमने हमलोग बहुत पवितर परिवार है नहीं मैं नहीं सब सब्सक्री कोङा नहीं यहां आ पर बूलाए खाय नॉटो यहां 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 आपral पीची करते हैं अँब्लकि यहां भी फुंकती है बैट रहे हैं इंदर बैक अट एक मिनट जरा रुकिए आउटडोर में जब आपने उड़ाया था तो सारे कबूतर उड़ गए इंडोर में उड़ाएंगे तो सारे कपड़े उड़ जाएंगे ना जोग जोग यह लड़की कहों है तो अंदर जा बेटी यहीं पर रहे नहीं दो नाम क्या है इस नट राज आई ए रटकी का नाम क्या है उसका नाम गाईत्री यह सब बताना ज़रूरी है नाम खुबसूरत है नए आखें नाख मो ओट और अंदर जाओ बेटी रुक जाओ बेटी कुछ नहीं आप लोग लेट क्यों होगे यही पूछ रा था मैं बस और कु पूचा था मैं इसे बताऊंगा जब गाड़ी निकल रहा था तो एक बीच में आ गया मैं हमेशा तो सौरी बोलता नहीं हूं लेकिन मैंने उसको सौरी बोल दिया तो तुरंद मेरा कॉलर पकड़ लिया अगर उस समय इसके हाथ में बोटल होता ना तो घुसिर के अत्री निक पड़ती किया बीए in computer science computer science why you want to do computer science when every talk you can marry mother is doing same subject when you finish your college and graduate you have a lot of competition in the same field then what are you doing to my child I'm sorry लेकिन आप पढ़ने के बाद गुंडा बने या पढ़े ये पूछना था वो टुंट बाद यही और आप इंसान को खाली मत कर दीजिए उन से चिर्फ यह घर खाली कर दिजिए नहीं यह इस जुरूरी बात तुम कैसे भूल सकते हो सर उन्हों की बत्तमिजी अब सेहन नहीं हो रही है सर उनमें इसे तु बहुत ज्यादा ओड़ रहा है सर मेरी बेटी पर लाइन वार रहा है सर अपनी लड़की को तुझे अंग्रेजी नहीं आती लेकिन तुझे कमाल की अंग्रेजी बोली है वह ऐसी कमाल करके इन से भी खाली करवाना चोड़ मुझे आद सुभा घर से निकाल दिया अब मैं कहा रहूंगा यह बता तेरे लिए फाइव स्टार भी बुक करवा सकता हूं दो-चार दिन में मैं कुछ करता हूं तब तक तुझ यहीं रहे यहां पर है कैसे वह तेरी कभिलियत है बस तुझ ऐसी एक्टिंग करते रहना कॉलर उठा और आवाज बढ़ा अपनी यह कौन है वह इस तुम लोग कहा चुप गयो बाहर निकलो बाहरा आओ चलो बोचल मनी आया है अरे तु चल रहे हो ना आयर का घर है तो कुछ भी करोगे भाड़े पर गिया है तो तुम लोग उसको हडपना चाते हो गया कौन से स्कूल में सर कॉलेज में पढ़ता तो गुंडा बन गया कॉलेज में पढ़े गा तो तू अपने सर पे चाय गिरा के रखेंगा क्या यह फैशन है स नीचे एयर की जो लड़की है ना उसको स्टाइल दिखाने के लिए मेरे सामने अपना स्टाइल दिखा चल तुम लोगों के चेहरे पर निशान पढ़ेगा तब घर खाली करोगे क्या नहीं सर आप बोल देते तो हम कली घर खाली कर देते कली क्या तो मैंने मारा क्यों तु सब रहने दो तुम में से कोई बहुत ज्यादा उचल रहा है वो कौन है यह सर मेरा और हम सब का दिमाग खराब करने वाला यहीं लड़का है क्या बोला तुने अब भी भी वही वह रहा है सर मुझे माफ कर दो सर आपको जो करता है वह इनके साथ कीजिये सर पर पुझे चोड़ दिए सर इस तरह पैर पे गिरना चमचा गिरी करना किसी की बुराइद करना आप उनको पसंद नहीं बोल देता हो यानि यह कहना चाहते है कि इनको पॉलि सब्सक्राइब कर रखा है कैसा कैसे सर ठीक है एक निकाल कर बता है सब्सक्राइब कर देंगे चल तोड़ी से अभी तोड़ता हूं ऐसे तोड़ीगा बॉटल कितना महेंगा है पता तुझे कोई आवाज ही नहीं आ रही है सबका काम तमाम कटिया किसी की आवाज ही नहीं आ रही है पीने के बाद हमें बॉटल से मारता मत सब्सक्राइब करूंगा तुझे देखता हूं तो गबबर सिंग के भाई की याद आजाती है मुझे आप हमारी तकलीफ समझ रहे है सार भी हमारी तरह यूथ है ना से इस उमर में लाइन बारना चिग्रेट पीना डिंक करना गलत है क्या भाई इस उमर में ये सब करते हैं हम उम्र करके इनको पोल रहा है आप मैं भी साहत पॉंपर में नहीं करेंगे तो आ तुम लोगों को क्या चाहिए इस एरिया के गुंडे हमें दिन में तो परिशान करते ही थे अब तुम्हारे किरायदार रात में भी सुने नहीं देखो तुम लोगों तुम लोगों के बारे में मुझे पता है यह सब लोग भीगी बिल्य है सिर्फ दो बोटल बीर पीकर तुने इतना बावाल कर दिया और मैं आधा दरजन पीकर भी इतना शांत था तू एक नमबर का बेवड़ा है रही मेरी बात चोड़ अईर की बात क्या उसे क्या जवाब देगा गार्मा करम कॉफी लेकिया मैं निकल रहा हूं करवा देना तेरे बाप की तरह मुझे भी शूगर पेशन समझाएगा कॉफी में शक्कर क्यों ने डाले जा शक्कर डाल के लेकिया आजा आप आप कब निकल रहे हैं ने ने मुझे एसोसीशेशन मीटिंग में जाना है ना इस लिए मैं कॉफी पीके जाता हूं चलेगा न करें लड़के दूसरे गुंडे को बुला कर तुम्हें मारने के लिए क्लिए तो क्या करोगे लगा कुछ भी कर सकते हैं तुम्हें गुंडों से पिटवा सकते हैं यह देख तेरी बैटी यारी है ना कितनी खूबसूरत है हो सकता है चार लोग आए इसे उठाकर ले जाए अब सिर्फ एक भी की बात है ना आप उन लोगों को खाली करवाने के बात चले जाईएगा यहां से एक को मुझे ऐसा टेंशन दे रहे हो यार कोई काम दो काम दो काटने पिटने का काम मांगा तो घर खाली करवाने को बोल रहे हो यह बहुत ही चीप काम लगता है मैं नहीं क करने नहीं करना है तो छोड़ दो तक्दीर में लिखाया वह होगा ठीक यह यह तेरे लिए नहीं तेरी गायतरी के लिए मैं आ रहूंगा क्या यह क्या कर रहा है इंसानों की तरह बात नहीं कर सकते तुम जाओ अंदर हाँ यह एक नमर का मजनूर है पकलो उस लड़की को क्यों क्यों दल रही है क्या मौसी मचली को दबोच के तुने माल डाला मचली तो क्या जरूरत पड़ी तो साब को भी माल सकती हूं मार्केट की तरफ से मज्जा कुछ गुंड़े वहां परिशान कर रहे हैं समझ गई ना इस तरफ से चलते हैं लड़कों का आजकल बस यही काम रह गया है तुम इस तरफ से बस टॉप जाना पड़ेगा यह बहुत खतरनाक है वह घूम कर तेरे पीछ आएंगे इसलिए बो मनी सर आपको कोई काम नहीं मिल रहा है तो मैं आपको काम दलाती हूं इसके साथ क्या काम में बस यहीं पूछ रहा था तो पापा फिर बता तूंगी आप चलिए ना कारी निकाले आपका लोट है नीचे गिर गया उठाइए तू जब भी तुझे जरुरत पड़ेगी ऑट लड़की को फिल्म दिखाएगा तो इन्होंने दिखाने के लिए यह कौन है तेरा बॉइफ्रेंड है क्या रही है यह यह क्या बोल रही है यह मर्द है इसलिए कह रही हूं अरे भाई आपने मुला यह ने बहुत मैं क्या इज़त से बात कर इसे क्या इज़त देनी तुझे पता भी है कौन है अरे आपका नाम लेते ही कैसे दुम दबा के भाग गए भाई बहुत दिनों से बॉटल मनी हाथ नहीं आ रहा था वो अपने एरिया में है समान निकाल मुझे लगा आप उनके हाथ पैर तोड़ोगे वह सीन तो मिस हो गया अच्छा काम दिया लेकिन वह लोग तो ठूस होगे ना वह मैं बूल रहा हूं नहीं अभी तो फिल्म बाकी है वह देखो वहां पर आज तो इसे छोड़ेंगे नहीं सब्सक्राइब करेगा मैंने कर दिया तो रुकोंगा नहीं आता हूं बड़ा बोलना था स्टार्ट नहीं करेगा, स्टार्ट कर दिया तो रुकोंगा नहीं स्टार्ट कर दिया, रोक के दिखा लोग देख रहे हैं मैं इस लड़की को कॉलेज तक छोड़ कर आता हूं उसके बाद हम बैठ कर आपस में बात कर लेंगे ना अज कॉलेज नहीं है आप अपना काम करो बाइक से उतर के एक को धो डो डालो behaviors के उतर है किया तोने सेबेंस्तिन का हाथ क्यों कहाँ है। कया सेबेस्तिन का साद में हमाइनी से पता है किस में जी साथ से खाता उसी याच से दोता है ची वह जाए भाई भाई छोड़ दूना आ अरे कोंप्रोमाइस कर लेते हैं क्या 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 तुने किसके ऊपर आदूनाया तेरी तो अरे वह उसिती तो से खाता है अरे जोने उसी फराज आदूने उसी पचेहा कि ये तो झालो! मालो दे! कि यह समल्गे मनी सर् इंव कमाल कर दिया ना हीरो है आप आप है कि इस तर त्यूब लाइट यह कराए है आफ कर दें आप है अज़िए इस अज़िए कि अज़िए लो अरे अरी सार्व अर्वार सार्व किया एसे उरूर के मार रही हो ड़र के मार रही हो दर के मार एक गला सूख गया है ठीके आराम दूराऊ अरे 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 यह तो तेरा मंगेतर है ना में सुआ मंगेतर हाँ हाँ छोड़ा जार उस दिन तो दर पूपरनी के आक्पिंग कर रहा था यह उसे इमेजन करके देख यार यह तो यह तो यह क्या नारे लगा कर हमेशा चले आते है डोनेशन मांगेंगे इससे पहले घर खाली करके निकल लोगागा दो प्रूपर तो यह तो यह तो यह से यह अधाए फ्रूपर प्र अधाए यह आए फीट में आये ना फिर लग गया दोनों को एसे धो रहा था अचानक पीछे से गोल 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 गुमा कर फिर पकड लिया और फिर पिर आशी बारा और इसे निस निचोड़ दिया और उसके बाद गई मेरी धोती गई अपनी दोती छोड़िये पापा मेरी इसर चली जाती तो उसके पारे में सोचिए भारत में बहुत सारी राचे है शादी का योग चलता जा रहा है पापा मनी सोन ने एक के चहरे पर लात मारी और हवा में उनका स्विंग करके नीचे आके गिर गया था है सीधा नीचे पापा फिर फाइट कतम होने के बाद इसी तरह मनी सर स्टाइल से चलते हुए आए स्लो मोशन में अब तक उनकी शादी नहीं हुए पापा केस की नहीं हुए मनी सर की तुम उसके बारे में बात क्यों कर रही हो नहीं पापा इतनी छोटी उम्र में इतनी हमत आजकल किसमें होती है ठीक है आप सोजाएए हां यह आगे कहां तक पहुंचेगा यह क्या बापा इतनी जल्दी उठक है सोता तब तो उठता ना आप सोजाएए मैं थोड़ी दिल बाद आपको उठा दूंगी ठीक है यह बताओ तुम इतनी जल्दी क्यों उठक हो सब कुछ टाइन से करना है ना भगवान की पुझा करनी है दो दूबाल कर कौफी बनानी है उठते ही मनिसा कौफी मैं भानी कर रही है जैसे यह उस मनी की बीवी ओर नहीं तुम नहीं दे घॉंगा उपरह नहीं नहीं है तो मैं क्या करूँ तुमने क्या मूल कर मुझे से अड्वांस दिया था उन कम कर तू तो ऐसे बोल रहा है जैसे उसके जीजा ने उसे घर से भगा दिया है इसलिए यहां पर नहीं है वह लड़की गायत्री पापा मैं दिल मुझे आराम से ऐसे ब्रेक लगा के रुक रुक के बोलेगा तो मुझे कुछ समझ में नहीं आएगा एक लाइन में वह सब छो लाक नहीं चाहिए तुम जल्दी उसको यहां से जाने के लिए क्या हों अरे अरे क्या हो गया और आराम से लेकर क्या हो बहुत बहें गया है कहीं इसके साथ कुछ वो जहां से आया था वहीं पहुचा दिया ना अभी उसको अंदर करवा दिया जेल विजवा दिया पोलीस ऐसे छोड़ी की क्या उसका सर देखा ना टुकड़े टुकड़े हो गया है तुम्हें बहुत डरा रहे हो पाप तो अधर है आउट वाले यहां है आज तक पुलिस मेरे घर पर नहीं आई है वो लो गाएंगे तुझे लेकर जाएंगे मुझे क्यों लेकर जाएंगे तुनेहीं तो उसे खाली करने के लिए बोला था ना अरे बापरेबाप मनी सर आप कुछ तो बोलिये कुछ तो कर पर देखा तो यह वाटर ट्रैंक से कूद रहा था अरे बापरे फिर मैंने इसको पकड़ा इसका वजन बहुत ज्यादा था तो इसका सर कंपाण लड़की इसको पसंद नहीं करती है उसके घरवाले उसकी शादी किसी और से कर रहे हैं पता नहीं वह लड़की अब क्या कर रहे होगी वह शादी के आगरी वक्त तक मेरा इंतजार करेगी मैं खुद कुछ नहीं कर पा रहा हूं इसलिए अगर आप चाहो तो हमारे दोस्त कर सकते हो अगर आप चाहें तो उस लड़की को शादी के मंदब से उठा सकते हैं जानते हैं इनको यह बॉटल बनी है समझा अरे इनको यह घर खाली करवाने का काम इतना चोटा लग रहा है और तुम इसका हॉस्पिटल से डिश्चाज करा के रिजिस्टर आफिस में लेक कि यहां पर सिक्रेटी खड़ा है घूर कर देख रहा है तू अपना कामाल दिखाना शुरू कर रहा है तो बहुत बड़ा हो गया क्या गोनी उठाने को बॉल रहा हो तो हेल्फ नहीं कर रहा है में मनाई है मेटर से उपर नीचे देने को बॉल सकते हैं अब लोगों का कर रहा है मुझे शादी का सबान कल रात कोई अंदर लिकर गए वह पहले का था इन्होंने सामान खरीद लिया होगा वाच में सर कम पढ़ रहा है ऐसा फोन आया था एक्स्ट्रा नारियल चाहिए मालिक ने कहा था ठीक है ठीक है ठीक है नारियल लिकर के जाओ रखके जल्ल अब ने उटा शुब मूर्त निकलता जा रहा है तू भी अंदर जाएगा तूब किसको बोला रहे तूने आपको तुफान तो भी थीक है अरे बुलती वो लटकी आरे कि कैसे ही वह तो हमें जानती भी नहीं है कोई और आइडिया लगाना पड़ेगा अरे उसके लवर का नाम बेते ही वह अपने अपा जाएगी लेकिन उस लटकी का नाम क्या है तू जानता है क्या अरे पॉप्रा ले तो पता ही नहीं था हमें कोई और समझ कर वो चिला ही तो नेरे रुमार में क्लोरोफार्म है बेहोश होने वाली दवा एक ही बार में मैटर सॉल समझे यही ल अरे लड़किये की पहलवान है किस्टी बारी है चुप-चाप चलना है बोरी को नीचे रखो वापस बोरी में क्या पर कर ला रहे हो तुम लोग वो क्या है कि हम दूसरे मंदप में आ गया है तुमको पता है क्या मैंने कितनी शादी करवाई है तुम लोग मुझे चूना यह बोरी बड़ी क्या से हो गई क्या चोरी करकर लाए उसके अंदर बताओ अंदर पूरा कल्यांट जोलेस भरा पड़ा है क्या जौन लोग यहां से ले जाएंगे अरे मुझे मेरा पैसा दो तुमारे इस गोनी से मुझे कोई मतलब निया लेकर जाओ अपना बजाक कर रह गई रहे तुझे पूछो इसे तोड़ी यहां दर्दी दिखा कर तुमारी है अल्क कर दी बहुत उचल रहा है तु सारे ओटो वाले ऐसी चीप होते हैं अभी हदियार निकालता हूं अब यह प्र नहीं चलेता अब यह अदर शादी हो रही है मुझे माफ कर दो तुमारे पढ़ता हूं पढ़ता हूं पोरी रेकर तुम जाओ जाओ ऑटो का भड़ा देखे थे हैं में डेटा तुम डेटा यह लोग चलता हो रहा है इस गोनी को तरह बाप उटाएगा क्या बाप तक मत जा यह तरह चंचंचं मेरे को बोल रहा है तुरुक जाना या पैर पकड़ लड़की के लिए किस हब तक पहुंच गया देख बोल आके पारसान देकर जाए तू तो इस लड़की से प्यार करने के बाद कर रहा था तो फिर यह लड़की कौन है यहीं मेरी लवेट हाँ भाई यह बहुत देर तक आपका इंतिजार करी आप नहीं आयते खुद ही आ ग अब यह इतना कंफ्यूस कर रहा है उस सब्सक्राइब क्या बोल रहा था मुझे लगा कि यह होगा और क्या हमने किड्नेप करने का डिप्लोमा थोड़े लिया है अब यह पार्णी चिड़क ना जल्दी चिड़क यार जल्दी यह आंके नहीं खुल रही है तुने प्लोरोफाम ही दिया था न और ने तो क्या पैक थोड़ी पिलाया था तुने कितना डाला तो जल्दबाजी में मैंने पूरा बोटल डाल दिया था इसको पिला देता सब अच्छा यह लड़की कैसे बेहोश हुई आप बताईएगा सर शादी के मंडप में पंडित ने हवन में कुछ कर दिया जिस वचे से एक्स्ट्रा स्मोक से लड़की बेहोश हो गई और यह हो गया इसके माबाप अगर यहां पर आ गए तो इस जगह पर शादी का मंडप ब काम बोला है वो करना तू भी ना मुझे पता है चल जा सुहाग रात के दिन इस सब करना जरूरी होता है क्या यह सब एक फॉर्मालिटी है यार बॉटल मनी पता ने किस तकलीफ में है और इनको देख कितने मजे ले रहे हैं ए गल्ती उसने किया तो इसमें हम क्या कर सकते है ऐसा मत बोली यार वो हमारी हेल्प करने के लिए आया था हाँ भाई बॉटल मनी गुंडा हो सकता है मगर उसका दिल बहुत अच्छा है अच्छा वो लड़की अभी तक होश में नहीं आये क्या मुझे डर लग रहा है कहीं वो लड़की मर्दों नहीं गई यह क्या यार व एक्सक्यूज मी थोड़ा सा गंजा सर पे हैट पहने वे इंसान को ढूणने के लिए बला था वो मिला क्या नहीं सर दोस्त तू तू गया लड़की को एडमिट करके गया पैसे भी नहीं दिये उसने तो फिर यह शादी के मंडब में जाने के बज़ा इस तरफ क्यों जा रही है शादी के मंडब में इसमें कोई होगा क्या यार घर उस तरफ होगा चल गाड़ी निकल पिछा कर उसका अरे क्या हुआ लगता ओर इसनल पेट्रोल डाल दिया इस लिए इंजन ब्लॉक अगया तु इसको स्कूटर की तरह सुला कर स्टार्ट कर तू और तेरी खटारा कर और अधियर लॉक होता है तो ऐसी प्राब्लम होता है मेरी जानेवन ऐसे क्यों परशान कर रही है मुझे चल स्टार्ट हो जा यह गाड़ी के अंतर चुए कहां बोल रहा है यह साउंड कहां से आ सर बीच में पुलिस का लफड़ा है सर अच्छा तो इसलिए यह जगा बहुत सेफ है ना इसलिए मेरे ओटो को लॉज बना दिया तुम लोग ने सर यह क्या तुम्हारे लिए प्रोटेक्शन भी लेकर के आओं क्या एक पॉपकॉन लाकर समंदर के पास जाकर नजारे अपनी जिन्दगी में मैंने पहली बार इस तरह की जोड़ी देखिया है अच्छा आप कह रही है कोई आपको मंडब से अपनरन करके लाया तो आपने उसका चेहरा नहीं देखा क्या चेहरा देखने से पहले में बेहुश हो गई थी रुमाल में बेहुशी की दवा मिलाई थी उसने अच्छा वैसे आपका किड्नैप क्यों किया वह भी मुझे नह अपने थैंक्स बोला क्या मेडम मुझे क्यों बचाया उसने क्यों बचाया मुझे कहां है वो उधर उनका नाम बोटल मनी है बहुत बड़े गुंडे हैं लेकिन देल के बहुत अच्छे हैं कौफी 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 गर्मा करम कौफी मेडम जी पहले कौफी पीजिए फिर सब कुछ बताता हूं हमने सारा मैटर बता दिया है तू अपनी बख्वास करके उसको रूलाना मत वापस समझा मैं बख्वास क्यों करूंगा जब तुम लोगों ने सब कुछ बता दिया है तो वह सब हमने बोल दिया तुम आउट से उठा कर लाए तुम लोगों ने आखिर कैसे बताया यह बात मुझे कैसे बता चलेगी अरे यार तुम लोगों ने सिर्फ प्लाइमिक्स बता कर छोड़ दिया है क्या मैंने सोचा था कि टैटल से ले करके एन स्ट्रोल तक बताऊंगा तो मसा आएगा मेरी बात सुनो इससे देखो यह जो सच धस करके खड़िया ना इसे हम लोगों को इस हीरो के लिए उठाना था लेकिन गलती से मंडब बदल गय और मंडब बदलने की वज़ा से हम लोग इसकी जगह तुम्हें उठा करके लिए बस यही गलती हो गई है यह सारी गलती इसकी है देखा तुम लोगों को टेंचन देने की कोई जरुवत नहीं है चलो चलो जाओ यहां से चल के पिक्चर देखेंगे नई वाली फिल्म में दो नए मस्त गाने जोड़ दिया है जबर दस्त है रुमाल में क्लोरोफॉर्म लगा करके दबाने वाला मैं नहीं हूँ वह है मैंने तुम्हें गोन में उठा कर धीरे से डाला था काम किया तुमको अकल नम की चीज नहीं है क्या जो शादी रुख गई है वो दुबारा नहीं होगी क्या इसलिए बार-बार मरने का फैसला करोगी अच्छा देखो हम सब लोग मिलकर आपके घर पे जाएंगे और आपके माँ बापके पैर पकड़कर उनसे माफी मांगेंगे और तुम्हारी रुखी हुई शादी हम वापस करवाएंगे बस चलो तुम्हारे घर पे चलते हैं अच्छा भाग कर क्यों गई पूछेंगे त आपके घर वाले भले मुझे जेल में भेजते चलेगा आपके पिताची से डाइरेक्ट बात करते हैं अब चलो जानते हो मेरे पिताची कौन है मालिक प्रेस को सब कुछ बता दिया है जैसा आपने कहा था पर मालकिन को अचानक हार्ट अटाइक आ गया था उन्हें हॉस्पिटल में एड्मेट किया गया है शादी को कुछ दिन के लिए पोस्पोन किया गया है ऐसा बोल कर संभाला है मालिक मुझे एक शक है हो सकता है मदन पली मगडेशुरा ने प्रिया को किटनैप किया हो मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि हमारी वज़े से उसके परिवार के लोगों की मौत हुई थी हो सकता है कि उसने बतला लेने के लिए प्रिया बेटी को उठाने का प्लैन बनाया हो अपना मनी क्या है मुझे अच्छी तरह से पता है मेरे कहने का मतलब है कि ये एक लोकल गुंडा है जबकि इसका बाप इंटरनेशनल डॉन है उसका मुकाबला कैसे तरह कितना बड़ा भी गुंडा हो यह जिए पुलिक के पास जाना है मेरा मंगीतर कौन है पता है चेक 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 आल ओवर स्टेट कमान जल्दी तुझे नमबर में लाकिया मैं ट्राइ कर रहा हूं सर एडवाइज है क्या चलो बोलो सर आप हद पार कर रहे हो ऐसा लग रहा है सर क्या हद हां क्या हद हां एक असिस्टेंट कमिश्णर जिससे शादी करने वाला था उस लड तुनते हैं सर पता है हमारी इज़्जत चली जाएगी एफ आयार दर्च करेगा तो सब को पता चलेगा लोगों का तो छोड़ो गली के गुंडे भी हमारी इज़्जत नहीं करेंगे इसलिए मैंने और उसके बाप ने प्रेस में अभी तक निउस भी नहीं दिया है और भी थी वह शादी के जोड़े में थी नए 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 वह लड़की सारी और बहुत सारे गहने पहनी हुई थी चले एफ इसलिए सब बरबाद हो गया सोचा एक गुंडे से बचकर हम पुलिस के पास जाएंगे यहां तो पुलिस भी गुंडा निकली भगवान अब क्या करेंगे तुझे यहां से ढकल कर सोच रहां खुद सुसाइड कर लो मैं चुबट बे यह सब इसकी होजे से हुआ है मैंने क्या क्या चीक है बताओ मैं आप क्या करूँ करोगी क्या पी करके सो जाओ तू डॉन की डॉटर ने इसलों सोचा फिल्टर वाटर तो लेती होगी अचा देखो हर इंसान हरवक गुस्से में नहीं होता है वक्त के साथ साथ कम होता जाता है तब तुम्हारे पापा के पास जाकर फिर तुम्हारी शादी जिससे होने वाली है उस मंगेतर को आराम से समझा कर तुम दोनों को मिलाना यह मेरा वादा रहा तब तक आप यहां पर शांती से रह सकती हो कितने दिन तक रहूं यहीं कोई एक हफ्ता एक महेना एक साथ मेरी जुबान थोड़ी लंबी है तो ही बात कर ले भाई यहीं पर रहोगी पांच लोगों को खाली करवाने आया थे दस लोग हो चुके हैं तुम दोने यहां पर क्या कर रहे हो मुझे भी अजा अपके लिए खाना लेगा जबनागे लाता हूं मेरे लिए एक जुकार करके ले आना और मेरे लिए अपने अकाउंट से दो ले करके आजा क्या हुआ तुम क्या सोच रही हो पापा कहां चले गए इतनी देर से मंदिर गया था वहाँ पर किष्ण लीला प अपने घर में अरे बाप रे वो मनी सर को पता है क्या एक लड़की को तो मनी सर ही उठा कर रहे है इतना टेंशन क्यों ले रहा है एक ही तो रूम में कैसे बी अज़स कर लेंगे ना कैसे अज़स करेंगे एक रूम तो इन दोनों ने कभजा कर लिया फिर इस लड़की के ल यहां पर क्यों आई है यह पूछ रहो इन सबकी ज़रूरत नहीं है यह लोग पहली बार अच्छा काम करने जा रहे है आशिरवाद हो पहले तुम लोग यहां से बार जाओ इसने इन्होंने घर पर जाना चाहिए इन्होंने रजिस्टर मैरेज किया है और शादी कहीं और कर परेदे तो हमने इनके शादी करवा दी तुम ही बताओ हमने जो किया गलत किया एक दम करेट गायू यह क्या कर रहा है पिता जी की इजाजत की बिना कोई भी कुछ बे करें गलत होता है तो बीच में मैं बीच में आओंगा और नहीं तो क्या अगर इसने अपने बाप की व आशिरवाद लेने आये हैं आपका मन जितना साफ है उसी तरह इन दोनों की जिंदेगी सफल रहे ऐसा अशिरवाद दीजिए चलो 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 अब अच्छा है सदा सुहागन रहो दूदों नहाओ और पूतों पलो चलो अच्छा हुआ प्रॉब्लम सौल हो गई अच्छे से मरने जा रही थी तो बचा कर कहा ले आता मैं मरने जा रही थी मरने वाली है इनको ब्लड कैंसर है बेचारी दो या तीन महनों में भगवान को प्यारी हो जाएगी नहीं तो हो सकते हैं एक सब्दा या दस दिन में भी चली जाए कितने दिन हैं पता नहीं क्यों सही कह रहा हूँ न तो इसने इतनी महनगी साड़ी और गहने क्यों पहने हैं तो इस लड़की को देखकर अपनी भेहन को शादी के जोड़े में देखने की इच्छा थी उसके इसलिए बाहर से ये साड़ी और गहने खरित कर लाया और इन्हें पहना गर देखा तो खुशी के आंसू लेकर टिफिन लेने चला गया वो बेचारा आते ही उतार कर रख देगा ये भगवान दुनिया में एकनी तक्लीफ है येर को यकीन हो गया बाई वाइन खतम हो गई चलेगा ना भाई राकेश बेटा तुम्हारी बेहन की ऐसी हालत है मुझे नहीं पता ये क्या बोला है ये सब होगा ये इसे भी पता नहीं था आए उसे अंदर जाने नहीं रुक रुको देखो बेटा जो हो गया सो हो गया अब ये जबता कहे तब तक इसे भुशी से रख भगवान है ना हम लोग के साथ हम भी तुम्हारे साथ हैं जो कुछ भी हो एकदम मुझ खोल कर बोलना किसकी बात सुनूं किसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे ठीक है तुम चिंता मत करो हम लोग है न अच्छा तुम्हारी बहन को ये बीमारी है तुम्हें का पता मुझे अभी पता अभी आ रहा था तो पता चला मुझे ब्लड कैंसर है ब्लड कैंसर तुम लोग ने बता है पहले ब्लड कैंसर था वो डेवलेप्ड होकर करके ना वह स्पेलिंग मिस्टेक हो गई और ब्लड त्यूमर हो गया है और कुछ मत पूचो वरना में रोप गई तुम से कोई कुछ नहीं पुछेगा डरो माद नीचे जाकर देखो लेडीज लोग पुछे अखिली सुने मैं बहुत डर लगता है क्या हम लोगों के साथ महाँ जगा नहीं है यह उसका घर है और उसी के लिए जगा नहीं है आपने से करन्ट लेकर हमें ही पानी नही जल्दियों चलो अरे जल्दी उठो जल्दी उठो अरे भूंड़े लोग हर्दियार लेकर रहा है जल्दी करो लगता है वो लोग बिस लड़की को ढूंड़ने आ है लड़की करो अरे वो उपर चली गई है क्या का मर गई अरे टेरेस पे गई है तुम लोग जाकर क्यों को रोखो मैं ऊपर जाकर देखता हूं अगर मुझे देख लिए तो मेरे टुकड़े कर देंगे अब मैं क्या करूं हमें अपने घर की लड़की चाहिए भाड़की वास्के लिहें तुम यहांपर आया हो और व्षा सी वाटल मनी ने हमें यहँ निए इस फिलिए met ने जहीं वहां जाओगी अरे वहां कहां चान्ण हो इधर तेंक रहार बाई ये लड़की आप है जल दिया बाई जल दिया अरे ये नहीं है चलो याँ से चल जा ले उदर देखो उस तरफ होगी नीचे दर नीचे दर देखो उदर होगी कौन है तो चुपचा बता कि लड़की कहां पर है क्यों किसी को प्यार के बदले वफा नहीं मेले जी मेले ती वफा ये तो पागर है चलो यहां से इस टैंक के अंदर से आवाज आ रही है सर उदर कुछ नहीं है सर सर प्लीज सर यह बता कि यहां पर जो चुप रही ती इस लिए चुप रही इसी में कूट के मर जा चलो दर्वाजा को तूर तो तोड़ नहीं सरा सुहागन रहों दूधो नहाओ पूतो फलों कल रात ही मैंने इनको एस आशिर्वात लिया था मगर लबी उर का आशिर्वात नहीं दिया था मैंने इस लिए यह सब अरे पापी अब कलेजे में ठंटक बढ़ गई कितनी बार का उसकी शाली करवा दो पर तुमने मेरी एक नहीं सुनी अब देखो यह क्या हो गया तू भाई है या कसाई है अपनी बहन की ही जान ले ली वो हमेशा कहती थी जीएगी तो उसी के साथ जीएगी अब देख कैसे खुशी खुशी चली गई है वो अब खुश है ना तू मेरी बेटी को पाहर डाला तुने हम तो पुराने जबारी का लोग है फिर भी इस रिष्टे के लिए तयार हो गयते और तुम आज के जबारे के होकर भी इन्हें ऐसे लटकने के लिए मजबूर कर दिया बैसाब मेर जबी बेटी और दमाद को दोनों को एक साथ पीजे उतारिये उतारिये इने उतारिये हाँ अरे वह अपने सच में लाश की तरह भारी है मैंने कहा था ना बोटर लोनी बहुत दिमाग वाला है मुझे माफ कर दीजे भाईया अबे तो ऐसे क्या घड़ा है इसके माबाप ने तुझे दामात तो मान लिया है ना जा जा के आशिरवाइट ले ले उनका जा माँ मेरे बच्ची मुझे माप में तो ऐसे यह सब मजाग था हलो प्रिया एक ज़रुरी बात है चाहे कुछ भी हो जाए तुम इस घर से बाहर मत निकलना तुम्हारे बाप के आदमी या पुलिस वाले नों देख लिया तो बहुत बड़ी प्राब्लम खड़ी हो सकती है समझे जिस तरह वह प्लैन करके उन दोनों क मिला है वह इसे वह प्लैन से तुम दोनों को नहीं मिला सकते क्या समझी इस पौदे को पालने से चाहे बांग के पौदे को पालती कम से कम उसे बेच कर पैसे तो मिलते है लुक तो ऐसे दिरी जैसे सीता की कजिन सिस्टर हो कॉलेज आ रही हूं पापा टीफिंबॉक्स ले अचल.. बॉक्ष फटे आंगे नगे? अचल, क्या हूआ हूआ को? क्या हुआ सीने में दवाई नहीं है कोई दवाई लाज़ देने कोई नहीं है सब बाहर चले है पहले आप पानी कीजिए दरिये मत यह दवा है मैं लेकर आती हूं बैटी तु तुम्हें तुम्हें अकल नहीं है क्या घर से निकलने को मना किया था ना अंकल की दवाई लिन आइधी नो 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 नहीं होगा नहीं होगा हुआ है कि हुआ है कि अधियर साथ आपको कुछ नहीं हुआ है क्यों बहुत जोर से दबा रहा है कि है बहुत रिष्टेदार हैं लेकिन बचाने वाला कोई नहीं है उसी को रिष्टेदार आप सब लोग अपनी जान की बाजी लगा कर मेरी जान बचाई है और तु इसे थैंक्स बोलने के बजाए उससे थैंक्स बोली है इन्होंने इतनी तेस्ट चलाई तभी तो यह भागते हुए भी जाती तो भी आपको बचाने नहीं सुधार सकता और तो वाले मेरी एक मदद करोगे गैत्री के लिए लड़का डूंडू क्या अर हुए टेक बीनले एक निए लेकिन मुझे अब याद आ रहा है किसीने से राकेश की बैण दो कहना रहा है कि वह सब की कहना क्या चाथा है मुझे लेक्स नहीं बैन पसंद नहीं आ है आरे तो सबने प्रिया को जैसे बहन आल लिया मुझे नहीं चलेगा का फेक रहा है क्या यार बार बार लेफ्ट साइड में हौन बजा रहे हो ऐसी कौन से बीमारी है तुम्हें मैं महिने में पंदर तारिक को शुरू हुए थी पंदर मैं उस दिन तुमारी बीबी छोड़ कर भाग गये थी तो फिर रेटायर्ड हो गये थ हगी आरे बाप रे क्या है वह ऐसे ही ऐसे अमनों किम्हें किसी को नहीं मिलूंगा मुझे किसी से भी नहीं मिलना है क्यों दामाजी दिल्ली पार्लेमेंट मुझे नहीं रोकती है और आप मुझे अपने घर के अंदर आने सब्सक्राइब नहीं चोड़ दीजिए उसे मामल पर बात करने आये दमादी, क्या दमाद करके बात करे हो, मुद्दे की बात करो, सुना है मेरे मडर केस को फिर से ओपन करने वाले हो, विट्नेस को टॉर्चर करके पूश्टाच कर रहे हो, यही तुम्हें सोच रहा था, यह चोर और पुलिस रिष्ठदार कैसे बन गये, पि इसकी बात कर रहे हो तुम, उदर जो खड़े ना उनकी बेटी, कोई उठा कर नहीं ले गया, खुद भागिये किसी के साथ, तब नोरवा क्या गर रहे हो, वो इसमें से फूल तोट रहे हैं साथ, बर बोदो में फूल कहा है, इसलिए हम लोग वापस जा रहे हैं साथ, यह पुलिस वाले का घर है, अंदर हो जाओगे, तुम जो बोल रहे हो, अगर वो सच हुआ, तो मैं अपनी बेटी को खुद जान से मार दूँगा, वो किसी और के साथ नहीं रसकती, देखो, वो तुम्हारा प्रॉबलम है, मेरा प्रॉबलम है, लड़की के बदले तैय किया गया पैसा, अगर मुझे नहीं मिला, तो चैन से जीने नहीं दूँगा, तुम्हारे पास उमर है, तो मेरे पास तुम्हारे बहुत पूराना डायलोग है, समझा, ओल्डी गोल्ड होता है, यह मैं तुझे दिखाता हूँ सर, आप क्या करने की सोच रहे, इनका केस रियोपन करेंगे क्या, बाप के केस को पकड़ कर मैं अपना गुस्सा पूरा करूँगा, और लड़की को पकड़ कर अपनी इच्छा पूरी करूँगा, जा धून्ड उसे, यह सर ओम श्री ज्यानि नाम पिछे तांशी देवी भगवती ही साथ बाला दे किस्टन मुद्ध के लिए, इधर ला, वो लड़की बीमारे उसको देने के लिका था, तुम यह मणी मणी लगा कर रखी हुए, जा उसको तो, बहा माया प्रेक्षिती, तुर्गेश विदा हश्य यहिए, जा नि नाम हो पिछे तांशी देवी भगवती ही साथ बालाद दे किस्टन मुद्ध के लिएम तो नहीं पार तुझ में दिमाग दिमाग नहीं है क्या मैंने कहा था ना थोड़े दिन चांत रहे तू एक अफ़ता वेट नहीं कर सकती है मरने के इतने जल्दी पड़ी है तुझे वहां उनका गुसा कम होना चाहिए ना इसलिए तो मैं और वह आटो वाला चक्कर काट रहे हैं हर बात के मैरी शास तू कब अभी फासी लगा लटकने वाली थी घर में कपड़े सुखाने की जगे नहीं यह इसलिए रस सी मान रही थी और वापस मैं गडबड कर दी हैं सॉरी मुझे लगा कि वापस सुसाट करने जारी हैं इसलिए अगर मैं सुसाइट कर भी रही थी तो हाथ पक है उस दिन बीच पर भी तुमने ऐसा ही किया था तुम्हारे दिल में कुछ तो चल रहा है पूरा डाउट है मुझे कैसा तुम मुझे पसंद करते हो मुझे पाना चाहते हो इसलिए किड्नैप किया है अरे अभी तक ऐसा कुछ नहीं है मतलब आगे क्या होगा वो जरह यहां तुम मेरे लावर नहीं दुश्मन हो यह बात याद रखना कर आप है कर आपको इसलिए बुलाया है एक बहुत जरूरी बात बात गायत्री किसी से प्यार करती है हुँ तुषु और यह नहीं करते हो क्या साथ जबाब दो फिर इसे क्या पता चलता है थे जबाटा और यह प्यार है मैं तोनों की शादि करवाने वाला हूं तभी तो मेरी बेटी की जिंदगी खुशाल रहेगी क्या कन्फ्यूज कर रहे हो प्रिया भी मेरी बेटी जैसी है ना वही कहा था अच्छा हुआ तुने इस गुंडे से बेटी को बचा लिया तुछ तो मैंड क्या मनी सब लोग प्यार करने के बाद उठा कर लाते हैं लेकिन तो उठा कर लाने के बाद प्यार कर रहा है मेरा कमिशर मुझे मिलेगा कि नहीं पता नहीं लेकिन उसका डॉन बॉब तुम्हें काट के रख देगा ये बात याद रखना बॉडी बाद में आकर कर लूगा लड़की को तो बाइक की पीछे बैठा कर ले गिया था क्या नहीं किसको भाड़े पर दिया है देखा एक फ्रॉड के पास वो लड़की फसी है पुलिस वाले की मदद की तो पुलिस वाले ही मार रहे हैं किसले बोला तुझे किने इंस्पेक्टर आया वां पर चार साल से मैं इंस्पेक्टर हुए कुछ भी भोता रहता है मिनट यू प्लिज गो अउट किसा सर् आपको थोड़ी वहिकल नहीं है मेरी स्टाफ के सामने मुझे मार रहा हो मेरी कुछ प्रेस्टीरी प्रेस्टीज यह ले सेर मैं और नहीं बार का सकता है काड़े दिये हुए एक हफ्टे हो गए कंप्लेंड क्यों नहीं किया तूने बोल अरे सर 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 वो लोग बराबर आके भाड़ा दे रहें सर अभी दो दित पहले ही आके दिया था अब फिर मंडे को आने वा खुआ ले हो आप लोग एक ड्सक्राइण प्रेस तो सब्सक्ति कि रीम गजीं प्रेसे होश्यार रहना चलो मैं तो लुगी उठा के और डांसे करा के ऐसे बज निनिनिनिन तुर देखने चले या झाल लेकिन क्यों पापा को पता चला तुम मुझे माल डाएंगे तो प्रिया से प्रिया से प्यार करते है ना अबे वो आयर बुड़ा कुछ भी बोलेगा तो वो सब सच हो जाएगा क्या तो क्या प्रिया से प्यार नहीं करते उस लड़की से प्यार करने के मेरी क्या वकात है यार क्या मनी सर आपने उस लड़की की जान बचाई है प्यार के लिए इतना ही बहात है सर ऐसा क्या तू जा रहे तू जाके कॉलेज में अपनी पढ़ाई कर उसके बाद प्यार करेंगे क्या उसके बाद टाइम नहीं मिलेगा मेरे बच्चे कोई जिम्मेदारी आ जाएगी चल जा आरे जाना यार सुब्रमनी कौन है तुझे मेरा नाम केसे पता चला तुम्हारा नाम सुब्रमनी है तुमने भी कौम किया है माबाप नहीं है बेहन के घर पे रह रहे थे बेहन की बेटी को प्यार में मदद करने की वज़े सी घर जिन निकाल दिये गए और अब ये गुंडे की आक्टिंग क कोर्स कर रहे हैं सही कहा ना यह सारी बाते तो सिर्फ ओटो वाले को पता थी और वो तुम्हें तो बता नहीं सकता मीटर से ज्यादा देंगे तो मैटर अपने आप आ जाता है तो तुम इधर हो तुमने चेन गिर्वी रखने के लिए बोला था ना वो सिर्फ 28 करेट का था इसलिए सिर्फ इतना ही दिया रख लो अरे रहने दो इसका कमीशन मैंने अल्रेटी निकाल लिया भाई यह मीटर से ज्यादा है मीटर से ज्यादा सारा मैटर मैंने बता दिया हां वो हम दोनों जब एक साथ बचपर में फॉर्स टेंडर में पढ़ते थे तब टीचर ने प इस लड़की को तुमारे बारे में सब कुछ पहले से ही पता है तुम गुंडे नहीं हो यह बात इसे पहले से ही बता है तो अब बता इसमें मेरी कौन से गलती है सब के समने मुझे सुब्रमनी करके मत बूला वो बॉटल मनी मेंटेंड करना होगा तब ही हमारा अशो हेट रहेगा वरना हम लोग रोड पर आ जाएंगे पिर हम लोग को भी खाने के भी लाले पर जाएंगे मेरी मा याद रखना अच्छा सुनो मुझसे जरा संभल कर रहन अच्छा सुनो उस मनी मैंटर को तुम कभी भी भाब में हैं आप आप जस लड़की से प्यार करते हैं वह सौ साल जी ऐसी प्रात्ना करके आई हो अरे प्रिया आओ तुम भी प्रिशाद ले लो इसे भी ठीका लगा दीजिए ना नहीं नहीं तूहीं देखिए अगर आप इससे सच्चा प्यार करते हैं तो आपको लगाना ही होगा हाँ देख गायू तुझ ऐसा सूच रही है वैसा सुप्रमनी मैं लगात हूं ना अरे सुप्रमनी नहीं बॉटल मनी है मैं तो भगवान को याद कर रही थी ओ आप लीजिए और लगाईए न झाल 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 कि अधार जाए बहुत खूबसूरत लग रही हो मैंने ऐसा क्यों कि यहीं सोच रहे हो ना सबको नाठक के बारे में पता चल जाता हो ना सुप्रमनी फिर तुम फंस जाते ना कि मणी सेर मणी सेर क्या अब तक अंदर क्या कर रहे हैं तैयार नहीं हुए क्या किधर होस्पीटल जाने के लिए वापस सिने में दर शुरू हो गया क्या अरे बई त्राब्लम को तयार के लिए खाथ बताएने नहीं क्या नहीं उदर जाएंगे तो प्रॉब्लम को पुछने जा रहे हैं तुम चलो के यह चैने चुछ और ओने गर से सब्क्रमानी और भगवान केually है कर रही थी अ friendly यह तुम्हारी लाइफ का टर्निंग पॉइंट है यह चांद बूच के गिर रही है या सच में टर्निंग की वज़े से गिर रही है कि सॉरी सॉरी वह टर्निंग में बैलन्स मिस हो गया तो कि बहुत फेमास डॉक्टर है किसी को भी इंजेक्शन नहीं लगाते हैं क्यों इनके पास इंजेक्शन ही नहीं है लगता बड़ा भीकारी नहीं नहीं वह दवाई से ठीक कर देते हैं क्या हुआ अगर डॉक्टर के पास गई तो पता चल जाएगा कि मुझे ब्लड कैंसर नहीं है वह सब मैनेज कर लेंगे तुम चलो सुब्रमनी क्या हुआ यहां खड़े हुए अंदर राकेश ने एक ही डॉक्टर को दिखानी के लिए यहां अंदर भी सिर्फ एक ही डॉक् इसके लिए आप मेंचे नटवट बुला रहे हैं अच्छा यह क्या है नट लगभगा सुब्रमनी की तरह हाई प्रिया कैसी हो तुम यहां कैसे आना हुआ इसके पापा को कैंसर है इसके पापा अभी डॉक्टर से मिलने के लिए गये हैं हम उनी का वेट कर रहे हैं यह कौ मणी मणी सुब्रमनी यह ऐसे गुंड़े के तो रहे हैं चेचे कपड़े वैसे बहने वेरी नाइस जेंटलमें मैं इनी बहुत चाहती हूँ प्रिप्लिकेन में कहां तुम लोग यहां पर हो डॉक्टर मेरा क्लोस ट्रेंड है तो पुरानी बाते शुरू हो गही थी सुरी सर्व क्यों कह रही है ना सिर्व ब्लड कैंसर है ना प्रॉब्लम नहीं है अच्छा दामपते जीवन रहेगा दबा की दुकान से दबा लेकर लेकिन उनकी बाते मुझे कुछ अजीव सी लगी है बेटी शाशी मेरी पापा बुला रहे हैं कल लच पर में तो मैं थोड़ी भी अकल नहीं है क्यों कल अगर वो घर पर आएगी तो हम फसनी जाएंगे मैंने एड्रिस कहां बिताया ओ यह बात तो है क्या हुआ बेटी तुम प्रो क्यों रही हो हां ब्लड कैंसर याद आ गया अरे ऐसा कुछ भी नहीं होगा तुम चिंता मत करो बच्ची रो रही है मुझे ही शान्त करना पड़े गाई है ठीके ठीके तुम ही इसे शान्त कर लो कौन है वह मेरे पापा है है उनको आज नहीं तो कल पता तो चल्ना ही ए न है तो तुम दर क्यों रही हो मैं अपने लिये नहीं डर रहे हूं तुमहारी ले डर रही हूं तुम्हारा कच्चुमृ बनाकर रख दिंगे तुमारे बापको गया काफी दाय मूँगया पहर क्व तुमने मुझे पहली बार रफरमूनी तुम् hepat World में लड़की को भर्ति किया गया अब तुम्हें उसके बारे में कुछ नहीं पता is इस कसम से पता नहीं है,सर वो भाग गया था अब भूपरे वो इधर ही आया था, तुने ट्रीटमेंट किया था अगर वो तुझे दिखे तो इस पर फोन करना और नहीं मिला तो तो यह होस्पीटल नहीं रहेगा अंकल शेशिकला बोल रही हूं आपकी डॉटर प्रिया की फ्रेंड मेरी बेटी घर पे नहीं है बाहर गई है क्या बात है बोलो बाहर गई है क्यों जूट बोल रहे हैं अंक तू कहना क्या चाहती है आपकी डॉटर को नर्सिंग हों में देखा था कितने बजे ग्यारा बजे अंकल आज तो वह अपने हाथों से निकल गई जाके उस डॉक्टर को उठाके ले आओ हलो कुछ नहीं अंकल कल उसके घर लंज के लिए जाने वाली हूं लेकिन मैं एड्र के लोकल गुंडों को लड़की की फोटो दिखाओ उन लोगों को बोलो कि वो ढूंडे अगर वो मिली तो उसके साथ जो भी ससूर देवर जीजा साला उन सब को काट कर सिर्फ मेरी बेटी को लेकिया आना उसको मैं अपने हाथों से काटूंगा तुम्हारा बाप और वो एसेपी दोनों का गुसा कम होने जैसा लगतो नहीं रहा है लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हारा गुसा कम हो गया है वही तो प्रिया सिर्फ यही नहीं है वो एसेपी मुझे सही इंसान नहीं लग रहा है राउस कि अधिए TWO शादि दो पूलिस तुम्हें कुछ नहीं करें और बच्ची गुंडों की बात मैं देखेए यहां ज़रूदaki मैंने जो गल्ती के है उसकी तो सजा यहीं है ठीक है लेकिन उससे शादी करेगा कौन वो मैं मैं हूँ मैं मैं सोच रहा था ऐसा मान लो बहुत प्रॉब्लम है ना एक ज्षादि के मंदर से भागने वाली तुम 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 एक हुआ करता है उससे शादी कर लो हुआ है चीक कर लेकी है पर उससे दूदो कहा है इधर ही पास में मतलब कहीं भी आजब पास ढूद वह एक अच्छा इन्सान होना चाहिए उसे अपनी जान से यह भी ना, हाती कपट डालता रहता है, क्या मनी सर, आप अभी तक सोए नहीं? कोई बात नहीं पिछले अपते मुझे भी कन्फूजन में नीद नहीं आ रही थी कल से मैंने सोना शुरू किया है माथ्रूम जाकर आता हूं शुगर है ना इसने बार-बार जाना पड़ता है क्या वह इस वक्त इधर क्या कर रही हो प्रिया ने कुछ बता है क्या शेयर वह तो बिल्कुल चैन से सो रही है मुझे ही नीद नहीं आती है क्यों आपके बारे में सोचते हुए किसलिए वह थोड़े ही दिन जिये गए कि न और उसके बाद क्या आप विड़ो हो जाएंगी अपनी सिंदगी के बारे में सोचिए पहुत ठाजिटी है बाबा ठीक है मेरे बारे में पार्पार सोचकर अपनी नीद मत खरब करो जाओ जाकर सोजा नहीं उसके बाद आप दूसरी शादी कर लोंगा फुश क्या यह तुम्हें भी नीद नहीं आ रही है गया नहीं इछल बाड़ा देने आएगा उसे पकड़ लेंगे सर क्या हो गारी में कुछ प्रॉब्लम हो गई है आप प्लीज रिपेयर कर देंगे उसके लिए टाइम नहीं है सर मेरे साथ मेरी फैमली है प्लीज रिपेयर कर दीजे ना अदा गंटा ने ने दो गंटा अहां कोई बात नहीं ठीक है फिर चोड़ दो सर फोन है हलो मैं इवन इंस्पेक्टर बात कर रहा हूं सर क्या बत है सर सब लोग अंदर चाहरे है मैं आपका ही इंतिजार कर रहा हूं सर नमबर मिल गया सर डबल फॉट टू फाइव नाइन फाइव नाइन वन एट यह नमबर किस एरिया का है पता करो और मुझे फोन करो इमीडियेटली अगर तू शेर है तो मैं सवा शेर हूं बैग में भाड़े का पैसा रखकर तेरी गाड़ी तेरी दुकान में पहुंचा कर आदा गंटा हो गया है जो गाड़ी आई है उसको चेक करके देख एसी सेवन ट्रिपल लाइन ये तो अपनी गाड़ी है जाय जो अपनी गाड़ी तो अपने पास आ गई ना बोला था भाड़ा भी रख रहा है देखुँ जरा सर काली माता के मंदिर के पीछे सेकेंड कॉस ट्रीट के टेलीफन भूत का नंबर है ओके थैंक यू ऐलो द्रिवतूर पुलिस टेशन है ग्या बोलिए सर ओके सर ओके सर ओके सर ओके सर ओके सरो कंस्टेबर काड़ी निका दो द्रिवतूर चलो आप बहुत इसमार है सार आपको देखके और इस देल पुलिस होना लगा मैंने खुद यकिन के दिया अगर तुमने मुझे पर यकिन किया तो तुम बेहुकूफ हो उसी तरह मैं तुमसे बात करता रहूं और आने वली पुलिस मुझे पकड़ ले तो मैं इतना बेहुकूफ नहीं हो रग दूं क्या आत्त फस गया तुमसे के अलग अलग रुप में आकर ब्लड लेकर जाते तुझे बस वो लड़की ही चाहिए ना, तो मैं बंदोबस करवा तो, आगया ना रास्ते पर, आजा, जा, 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 गड़ी में बैट जा, नहीं, नहीं, मैं यहाँ बैट कर, ड्राइविंग करूँगा, तो जब सिंग्नल आएगा, तू भाग जाएगा, नहीं, नहीं साज, किसी को मत छोड़ना, तो यहाँ बूथ में कोई लड़का फोन दे बात कर रहा था, इतनी देर से जो लड़का यहाँ बात कर रहा था, उसे कमिशनर सापने जाने दिया, मैंने तो सिर्फ डॉक्टर को जाने दिया, उस गाड़ी में वो लड़का भी तो था, ओ नो, मैं कोई नगली डॉक्टर दिखता हूँ, बिल हुए साड़े साथ हजार, ए डॉक्टर, बेहोश लड़की को होश मिलाने के लिए साड़े साथ हजार हुआ बोल रहा है, यह तुझे ठीक लगता है, बेहोश लड़की, जहर पी हुई लड़की को एडमेट किया था, और ब अरे हाथ मैं चाता लेकर इतना क्यों मार रही है, मेरी बात सुन, मीटर से जाधा दोगी, तो भी जो कुझे पता नहीं है, कैसे बता सकता हूँ मैं, सुब्रमनी ने किस किस को पिकप किया, किस किस को ड्रॉब किया, नीचे वाली गायतरी को लाइन दे रहा है कि नहीं, यह होगा, पोलिस को बता दूँगी तो, पैसा लेकर छोड़ देगा, हड़ी पसली एक करके रख देंगे, तुम्हारी छोड़ेंगे नहीं, शराफ से बता, तो शराफ से पूछ, यह मुझे गाली देकर के पूछ, जो मुझे पता नहीं है, वो मैं कैसे बता सकता हूँ मेरी म इस घर में तुम्हें क्या कमी है, नाइट होते ही, अगर तु नाइटी पहन कर, ऊपर चटाई बिछा कर सोएगी ना, तो सारे के सारे स्टार सीनी से दिखेंगे, तुम्हें किसी भी सूपर स्टार की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यह भगवार मैं इसके बारे में क् मुझे किड्नाप किया, और उपर सितनी लापरवाई से बात करते हो, अपनी चोश बंद करो, पीछे दो को कौन कड़ा है, क्यो मनी, बहुत गुस्ते में लग रहे हो यार, क्या है यार, वोट सुब्रमनी, हम लोग तुम्हें किड्नाप करके नहीं लाएं, बलकि तुहें कि जरूरत नहीं है, और तु क्या बार-बार हमें हुकुम देती है, टॉर्चर कर रही है, तेरी वज़े से कितनी चकलिफ, कितनी परिशानी हो रही है, तेरी जान को कितना खत्रा है, हमारी जान को भी कितना खत्रा हो रहा है, एक बड़े खर की बेटी की जिंदगी हमने ख अब अब यू अब ये गिफ्ट तूं किया मुझा देखो जूट में बोल देख तू जूट में नहीं देख अरे चिल्ला क्यों रही हो मैं जो मंत्र पढ़ रहा हो इसा सुनाई भी नहीं देख रहा जांदा तोड़ा दूर जाकर बेठो मैं जो कुछ भी बोलूगा पराने की जरूरत नहीं है बस ध्यान से सुनते रहना ओम केशवाय नमा ओम मंगलाय नमा बेटी शादी के लिए तुम्हें कोई और नहीं मिला गया ओम ब्रमदेवाय नमा अब तोसा क्यों कह रहा है देखो इसी लड़के की दू साल पहले मैंने क अच्छ तक बच्ता रहा उस लड़की के माता पिता का चहरा आज तक मेरे सामने घुंगता ही रहता है बेटी ओम श्री पंचभूत आये नमाहा ओम श्री लक्षमिन आये नमाहा क्या ये तुम्हारे पिताची को पता नहीं है आँ वो एक खोनी है तो उससे क्या हुआ उनको मारने वाला मैं खुद था समझे तो मैं भी एक खोनी हो उसकेस को डील किसने क्या पता है मेरा दमाद रिलियंट है सब कुछ जाच परताल करके सारा एविडेंस इकटा कर लिया और मेरी आखों के सामने ही सारा एविडेंस जला के राह कर दिया उससे मैंने पूछा थ इसमें वह खुछ रहेंगा तुम भी खुछ रहोगी मैं भी खुछ रहूँगा तो चोटे इमाह मेरी साथ रखें तंदृस्त नहीं है क्या आजकल जमाने में सब कुछ नहीं होता वेटी लोग पैसा कवाने के लिए क्या-क्या नहीं करते अरे आइसे रोने से मेक-प खरा यह सब तुम्हें किस ने बताया क्यों उसे भी मारना चाहते हैं क्या वह तो बच गया मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था इसलिए मैं सुसाइट कर रही थी यह नहीं है नहीं है जो अक्या मैं तब यह आप सब आ गय है अगर दो मिनिट पहले आते तो मैं ख़दी आप लोगों के साथ आ जाती। मैंने सोचा था कि मेरी जिन्दग ये खत्म हो गई। लेकिन जब हाउस्पिटल में आँखे खुली तो पता चला कि मैं जिन्दा हूँ और कोई मुझे किट्नैप करके लाया है। लेकिन कौन लेकर आया था ये नहीं जानती थी और डॉक्टर को भी नहीं मालूम था। फिस सुचा मैं इस तरह से नहीं जी सकती इसलिए समंदर में कूद गई। दो बार मौत को नस्दीक से देखने के बार खुद मेरे अंदर जीने की इच्छा जाग गई। मैं जीना चाहती थी जब पहले बार तुम्हें देखा था तो पती की रूप में ही देखा था। ये सब देखने के बार लगा फगवार मुझे जिद्ध की जीने का मौका दे रहे हैं। लेकिन जब तक तुम मुझे पसंद नहीं करोगी मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी ये मैंने तै किया था। इसलिए बार बार तुम्हेरा दिल जीतने की कोशिश कर रही थी और इसलिए इस तरह का बरताव कर रही थी। इसे ही कहते हैं किसमत अगर मैं यहां थोड़ी दिर और रहे गया ना तो कबाब में हट्डी बन जाओंगा तुम दोनों के लिए इससे अच्छा है कि मैं यहां से चुप चाप निकल लेता हूँ अपने रास्ते हैं। मैं रियली सौरी वो गुस्से में मैंने तुम पर हाथ उठाया। देख लिया ना जब इसे अपनी गल्ती का अहसास हो गया तो इसने तुरंट तुम से माफी मांग ली। चुप यार। अभी से कबाब में हड़ी लगने लगा क्या मैं ठीक है ठीक है। मैं मर्द हूँ ना इसलिए गुस्सा आती हाथ उड़ गया। इम रियली सौरी। प्रिया। इस गुंडे के साथ यह सब करने के लिए तु घर से भागाई थी जया। इसलिए इस लड़की को तु ऐसे मारेगा क्या। यह मेरी बेटी है। वो तब ठीक। अब यह मेरी होने वाली पत्नी है। इसलिए वो जिन्दा नहीं रहना चाहिए। देखे सुनी सब मेरी बात सुनिए सब क्या मत पारिये। छोड़िये मुझे। अब देखे जबां लंची हो ऐसा ठीक के मतले जाहिए। पापा छोड़िये। पापा प्लीज मेरी बात सुनिए। क्या कर रहे है। इसे छोड़िये देखे जवान नर्की है। आप बात सबंग नहीं रहे। पापा, पापा.. पापा की जोटने लेगी। पापा, तो ठीक है। पपा, फ्लीजु मुझे पापा, प्लीजुू। पापा, अरापस। अगले पाफिए खो पाफिए फाफिए काफिए काफ न हेवल-ख木 एक भो कर दो चार दिन में चार खून करके ड्रक्स के केस में स्मगलिंग के केस में फस कर इतने सारे केस में फस कर जेल के अंदर दो पुलिस वालों को मार कर बाहर आया है तू अब अब क्या अब लड़कियों को किड्नैप करता है ये कौन है पता है बोटल मनी बोटल मनी हैर ये कौन है यह वो bottle money नाम बता रहा था नहीं, यह bottle money नहीं है यह गुणडा होने के acting कर रहा है आम जनता कह रही है मेरे बात सुनिए एण जी, यह कौन है? bottle money यह लड़के लोग bottle money सर यह तू, कौन है यह? bottle money bottle money सर bottle money bottle money आप अपनी लड़की को लेकर जाओ इस बॉटल मनी को स्टेशन लेकर आओ किस सर इसे मारते मारते ले आओ छोड़ना मत बाकी मैं वहां देखता हूँ ओकिस सर पापा उन्हें रुखिए पापा पापा मत मारो मत मारो उसे पापा छोड़िया मुझे मर जा तू मरने से तू नहीं ड़ती और मारने से मैं नहीं ड़ता तू जब मरेगी ना तभी मेरी कलेजे को थंड़क मिलेगी एए अठारा लोग अठारा लोगों को मैंने मौत दिखाट उतारा है माचे से रे माली ये आप क्या कर रहे हैं समद कीजिए चल माचे से रेगा नहीं दोनों को नहीं तुम जाए भी नहीं जिना जाए तुम भी साथ हो मर्चा तुम दोनों कोई साथ जला दोगा माँ होगा ऐसा कुछ होने वाला है मुझे पता था इसलिए मैं आया आपको वापस एक और फायर एक्सिडेंट से नहीं बचा पाऊंगा इसको मेरी कस्टेडी मेरी कस्टेडी मैं छोड़ दो नहीं उसे मरना होगा नहीं ससूर जी नहीं इसको मरना नहीं है इसे मेरे साथ जीना है ऐसे क्यूं देख रहे हो इंक्वाइरी में पता चला कि आपकी बेटी भागी नहीं है इसका पहरण हुआ था जो इसे पता भी नहीं इसके दिल में जो प्यार का फूल खिला है वो मेरे साथ रहेगी तो मुर्जा जाएगा मुझे आपके पैसे की जरुवत नहीं है ससुर जी मैं इससे शादी करना चाहता हूँ ले जाए ये तमाच्ची क्या बेल्ट से तेरी खाल उधेर दूँगा ये सोच रही है बेल्ट मैंने इसलिए नहीं निकाला है तो क्या करना चाहता है मैं अच्छी तरह से जानती हूँ पर मैं किसी से नहीं जरती अच्छ जरा एक बात तो बता तुन्हें मुच्छे क्यों रखी है हम पूलिस पूलिस नहीं होता और स्थिए तहरा लवर बहुत हिंबदवाला है तो शुब्य हर्कत करतेगा ईचने बहुत क्षण दे रही है उसके बारे में उसके लिए इतना प्रशाद को पहले कोवे लोग को ही खिलाते हैं उसके बाद ही उस प्रशाद को को इनसानों को किलाए जाता है तुझे करने वाला पहला इनसान तो मैं नहीं हूँ ना जो ॐसी है मैंने कहा न तुझसे ये प्रसात पहले भगवान को चड़ चुका है तो जूट बोल रहे है नहीं मुझे पता है जब तक मैं तुझे यह बाधाट अनी बता थी कभी पता नहीं चलता इसलिए मैं मैं खुद तुससे ये बात कह रही हूं किसको दोखा देना है और किसे अपना दिल देना है ये बात एक लड़की खुद पै करती है मेरे शरी पर अभी भी कैरोसिन है चाहूं तो खुद को जला सकती हूँ अगर मैं मर गई तो हार जाएगा लेकिन तेरी हार समझे कोई मतलब नहीं क्यूंकि मैं जीतना चाहती हूँ सुब्रमनी से शादी करके मैं तुझे हराऊंगी ठीक है तुपवित्र है या अपवित्र है इसकी मुझे कोई परवा नहीं है समझी मैं जो तेरे साथ करने वाला हूँ वो मेरी खुशी के लिए है तेरी खुशी के लिए है मेरे लिए है तेरे प्यार के नशे को उतारने के लिए है अलो क्या हुआ नो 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 ऐसा मत कर मैं आ रहा हूं I'll be there मैं अभी जाकर आता हूं फिर तुझे देख लोगा शर्ट शर्ट ले रहा था तेरे दोस्तों ने मुझे बताया कि तू एक्टिंग करने के वज़े से जेला गया है जब मैंने अपनी बेटी से पूछा तो पता चला कि तो क्यों एक्टिंग कर रहा है सुरी मामा आपने बोलने से मना किया था देखो साले साब मेरी बेटी जिससे प्यार करती है उससे शादी करवा दूँगा सुधर या शायद कौन अरे अरे चुप हो जाओ ना इस शादी को तुही करवाएगा समझा क्या चिंता मत कर मैं तुझे यह से बाहर दे क्या हूंगा इन्हें अंदर किसने आने दिया मैंने तुम्हें मना किया था ना सर वो जेलर है तो क्या पूरे परिव्यार को भेज देगा यह देख तु इस स्टेशन का इंचार्ज है मैं इस एरिया का इंचार्ज हूँ और चैसा में कहूंगा तुझे सुनना पड़ेगा इसे क्या देख रहा है यह केक को बंद कर दूंगा जेल में रासकल्स और फाइल को यहां से ले जाने आए अरिजनल बॉटल मनी के सबूत और फोटोस है इस फाइल में एक जेलर होने के नाते मैं यह सब इकठा कर पाया अगर तुम चाहो तो यह फाइल को कोर्ट में लेके जाकर जमानत लेके आना मैं छोड़ दूंगा लेकिन कल और परसू सटड़े संड़े है, मंडे का दिन आएगा न, सर आप ऐसा, यहां से, सर दया कीजिए सर, जा न, चल जा, क्या, गुसा आ रहा है, ऐसे क्या देख रहा है, तेरे जीजा की इज़त उतार रहा हूं, वो देख रहा है, तेरा जीजा किया, मैं अपने ससुर से भी ऐसे ही बात करता हूं, समझा, तुझे और एक बात पता है क्या, एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, पता है, आज मेरा फर्स्ट नाइट है, किस के साथ, तेरी लवर के साथ, क्यों भै घूर क्या रहा है, अभी वो मेरे कस्टेडी में है, फूल, अरे सुनी, सब कुछ खतम करके, कल सुभए मैं आकर तुझे बताओंगा कि आज रात को हम तोनों के बीच क्या क्या हुआ, अरे तु सुन पाएगा ना, मैं तुझे आके एक-एक डीटेल देने वाला हूं, है, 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 अरे, अपने दोस्त को और दूबस तोह नह अगले तीन मेने तक तु बेड़ से उटने ही पाएगा खाली करता रहेगा तुम लोग मारो इसको मारो सर यह सर आप लोग खाईए है सब कुछ खराब हो गया हमें खिला रहा है यह यह भरोसा खराब हो गया यह कह रहा था अच्छा बॉटल मनी जूट ब्लट कैंसर जूट इस राकेश की बहन जूट यह सब बाते जूटे इसकी मुझे परवा नहीं बलकि खुशी है और मैंने तो एक सपना देखा है क्या सपना देखा था यही कि मेरी बेटी गायत्री और सुब्रमणी शादी करके घर पर आये हैं यह सच हो जाना चाहिए यह नहीं हो सकता मनी सर मैं दो सार की थी तब मेरी मा मर गई थी ना लेकिन उसके बाद भी आपने कर भी दूसरी शादी नहीं की सिर्फ मेरी खातर इसके बावजोद आपको छोड़कर किसी और के साथ चली जाओ मैं क्या पापा अगर आप मेरी शादी करवाना ही चाहते हैं तो अपने लिए कोई घर जमाई ढूंड़े तबी ही मैं शादी के लिए हां कहूंगी ऐसा कैसे हो सकता है बेटी यहाँ पर कौन आएगा जरूर आएगा सर मेरी पहचान का एक लड़का है सर खुद का बिजनेस करता है अभी तक उसकी शादी नहीं हुए ten कौन है वो हर गली कूचा जानता है अच्छे लोगों से मिलता है अच्छा गाना गाता है अच्छा सोचता है अहिंसावादी है लोगों की भलाई करता रहता है उसका दिल इतना बड़ा है कि लोग उसके दिल को दरिया बोलते है गरीबों का रिष्टेदार है वो मैं हूँ सर तू भी मेरे सपने में आता, गाना भी गया था, वो डुएट गयतरी के साथ न, अब वो डुएट था या क्या पता है, लेकिन मेरी बेटी शादी के जोड़े में आई थी, मेरी आखों में खुशी के आउसू था, तुमने उसे ऐसे देखा, मुबारक हो तुझको ये शादी तुम्हारी ऐसे हाय श्पीज, मुबारक हो अईसे ही नहीं, मजाग नहीं था, सच है इस बार, या, क्या, क्या, बॉटल मनी इतना चीप आदमी है, क्या, इतना प्रोटेक्शन के बाद, वो भागने की कोशिश नहीं करेगा, अच्छा, इतनी प्रोटेक्शन के साथ, उसे कोट में खड़ा करोगे वह बोटल मनी नहीं है इसलिए कोट उसे छोड़ देगा उसके बाद कोट जाएगा तब यहीं तो मैं भी सोच रहा था तुमने तो मेरे मुह की बाद छिल लिए बेस्ट अफ लग दमाजी क्या यार इसके लिए भी किसी से पर्मिशन लेना है क्या कै अइसी पर्मिशन सार यह तो अनएक्सपेक्टेड होता है ना है चलो यहां से चलो निगलो अरे चल यहां से वरना तिरायान काउंटर कर देंगे यह तुम लों यहां क्या कर रहो चलो निगलो निगलो तुने प्रमोशन की बात की थी ना जी सर तुझे भी चाहिए है हाँ सब्सक्राइब कर दो काउंटर को मैंने मार दिया आवाज सुनकर तु अंदर आया मैंने तुझे बात मारी तुझे गुस्साइब आया और तुने गन उठाकर मुझे गोली चला गोली चला सर फबली को हटा दिया सर अभी क्या मैं दोड़ोंगा तो तो गोली मारेगा ओके तेरे बंदूक में गोली है कि नहीं वो देख प्रोपन हो बंदूक टुझे बंदूक भात्य को हाज़ोंगा चल्च में अवी जगजाओ याज़ोंगगा बंदू पर तुम ूबन जाँ घाँ जाँ। जाँ जाँ के का स face ट्रवार ж। जा इस पील आवर! दों मुझा जा मढ़झा इस तों मुझा हुआ। 1 लमझा मढ़ा हुआ। арापक, आपका … चल दे तुम भाक!! चल्टान मार तान ले तान ले जल्दी तेरी तो बोल एंगाउंटर में उसको मारने वाले हैं तुछे कैसे पता चला बता मैं कुछ नहीं जाता है मैं कुछ नहीं जाता है चॉट दे जाता है तुम लोगों को किस ने बताया बता मुझे नहीं तो मैं तुझे गोली मार दूगा सब्सक्राइब के चुछ नहीं तो मैं अगर मैं मर गया तो मेरे माँ बाप का क्या होगा सर मुझे चौड दीजे सच बता दे वो लोग कहां चुपे हैं और एंकाउंटर के बारे में तुझे कैसे पता चला बता बता मुझे नहीं तो मार दूंगा बता नहीं तो बता किसने कहा क्या बोला यह प्यार का मामला है सर इसके लिए इंकाउंटर के नाम से सब्ड़ मनी को मारना मुझे अच्छा नहीं लगा सर इसलिए बता दिया आम सॉरी सर ओ वो सिर्फ प्यार का केस है क्या एक असिस्टेंट कमिशनर का केस नहीं है मेरे परसनल केस को तू अपना परसनल केस नहीं मान प्रफ्जिन सुह Αुम यह जहार नहां कि लो गलव कर दो समय खर यह जो सबस्योग कर दो, जो समय है एल कर दो कर दो कर दो दो से मिन हम आखरा शो कर दो एल कर दो दो कर दो यह सब ।र बाइख दो तुझे इस तरह से इस ने मार दिया कितने सालों से तुझ इमानदारी से मेरे साथ काम कर रहा था खतरनाक हत्यारों की स्मगलिंग करते हुए ग्रूप को पकड़ने गए इंस्पेक्टर तैवन को उस हत्यार ग्रूप वालों ने मार डाला मरने से पहले इंस्पेक्टर ने एक मुझ्रिम को मार गिराया था और पुलिस ड्राइवर घायल है इसके बारे में एसे पी कुछ बताएंगे वो सिर्फ फ्रेंड्स नहीं थे वो उससे भी कई बढ़ करते हैं वो अक्सर मुझे एडवाइस किया करते थे और उनको बेरहमी से मार डाला बेरहमी से मार डाला सुनो वो एसे पी तुम्हें कोट ले जाते समय रास्ते पे तुम्हारा इंकाउंटर करने की सोच रहा है तुम मुझे मार के यहां से निकल जा जल्दी जा नहीं मैं मैं बचकर निकल गया तो एक और केस बन जाएगा आपका ज़रा फोन देना मुझे यार तु फोन ले किस से बात करना चाहता है वो मेरे फ्रेंड्स है वो सब देख लेंगे फिर ले बस मेरे नाम मताने देना मैं बाल बच्चे दारवाल आदमी हो सर बहुत बहु बिलते हैं सीधे यहां पर पहुँच गए और तभी चार पांच लोगों ने तलवार से हम पर आचानक हमला कर दिया और उन लोगों ने हमारे इंस्पेक्टर को जान से मार दिया इंस्पेक्टर सहाब ने मरने से पहले एक आदमी को मार किराया और बाकी हमलावर भाग गए मैं उस आतंखवादी को पकड़ कर ही सांस लूँगा और उस ग्रूप का हेड़ बोटल मनी उसे बहुत जल्दी पकड़ कर दिखाऊँगा हाँ बहुतन 용ी सांस बहुतन जपकों पका राद सब्काइ़ एक जिशण ङसे जाख़ भकों से稱ल जाट बहुतन कर दो gra terrace जा ध तो बहुतन कर दोंतन कर दोकोंन को बहुतन कर दिखा़ doisर . अरे किधर भाग कर जाएगा टोटल टोटल ग्रूप को पकड़ लिया है सेंटिमेंटल आदमी है वो इन लोगों प्रील प्यात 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 प्रिया मैत तुम्हें रूम में धकेल गड़ी लगाने की बज़ा है तुम तुम मुझे रूम में बंद करके दर्वाजा बंद कर रही हो वेरी गुड वेरी गुड यह अच्छा तरीका है नाइस कीप इट आप जोई वेरी आप लुक अज़ नाफ, भाफ, अाफ, टुक रुफ जुक, बढ़र के लिए रहा दए धाफ कि घर खगे और जिले और भींट आपहाल अपयद आप्रण कुछ आपाएँ ओश आपाएँ बिले कि दो प्माटन टो ऑफंसे हैं कि लग माटन थे कि लेंग दो माटन इंग माला उन दyang हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है पपाई है देख देख तेरी लवर को मार दूंगा मैं आगे बताना गला काट दूंगा पहले बता रहा हूं कर दिया क्या कर दिया क्या करो तुम यहां से निकार जाओ ने वो तुम्हें मार देंगे प्लीज चली जाओ यहां से अञ़ा आध कर देख दनेगर जाओ यहां मिलो कर दूँए है को ड्लो मुंगा रानेगर देख दाध कर दूँए है अब मोलाथ खो मैं आ खरो कर दूँए है मैं उस एसीपी से शादी नहीं करना चाहती थी लेकिन पापा ने हां क्या दिया था वो एसीपी मुझे जबरदस्ति उठा कर लाया लेकिन सही वक्त पर मेरे पापा ने आकर मुझे पेचा लिया उस जगड़े में दोनों ने एक दूसरे को मार दिया एसीपी ने ही इंस्पेक्टर और उस लड़के को जान से मारा था अगर मैं उस दिन बता देता तुझे उन दोनों के साथ हुआ वही मेरे साथ भी होता प्र चलते हैं अच्छा चलते हैं आप लोगों को कुछ नहीं होगा खुश रहो आज के बाद अपनी जिंदीगी में कुछ नहीं खोगे ठीक से पढ़ाई करना जिंदीगी में आगे बढ़ना टाइम मिले तो मिलने आना अरे मेरी प्यारी कहा छोड़कर जारी है मुझे अरे र समय निकाल कर मिले आए मां अरे क्या मनी कहां का टूना पड़ता है भावी मिल गई तो दोस्त को बुल जाएगा क्या क्या कहा तुमने अरे नहीं सिस्टर याद है तुने क्या कहा था ससुर के घर पे जादा दिन नहीं रहेगा इस तुझे एडवांस में 50,000 रुपे चाहि थे बोटल मनी बनना है क्या इस बार बोटल दए तल वाल कि राएपर घर चाहिए हमें तूलेट वोट क्या है काका हम लोग अच्छे घर से आया है काका जी हां सर मदिरा पान करना दूम्र पान करना लड़किया छेड़ना मांस खाना ऐसी कोई बूरी आदत हम में नहीं है स अगर आपके घर में ऐसा कोई करता है तो हमें पहले ही बता दीजिए हम लोग यहां से चले जाएंगे और कोई और मकान ढूंड लेंगे बस हो गया हो गया पहले घर तो देख लो अगर पसंद आए तो बाकी बाते करते हैं मैं को रचा कर आती हूं पापा ठीक है बेटा आ जबाँ करते हैं मैं मैं अगर पसंद आप बस आपाओर।